हेलो जी सब तो पहला सारे नों सश्रीकाल वेलकम टू माई चैनल अज जा पा बना रहे हैं जैलो जेडी के लैमिन वाली है ग्रीन लैमिन ठीक है यह बच्चे अंदीता नों सब नों पता के बहुत फेवरिट हूं दिया स्टोर नालो बैटर बन दिया कर दे विच ते आओ अज जपा देख दें किस टंग नाला पा बना सकते हैं सब तो पहला की करना तुसी ओवन स्टार्ट कर लेना ठीक है जी जुदो तोड़ा वाटर वार गर्म हो जान्दा पूरा चंगी तरह गर्म हो जान्दा ओदू आप प लाइक कर दें तुसी ओनों ले सकते हैं जिदो पूरा गर्म हो जोगा ओदो तुसी यह विच मिक्स करना मा ते मिक्स करना लगे तार बित्व कोई गल्ती नी होनी चाहिए नहीं ते खराभ हो जान्दिया थोड़े जिदो गर्म हो जेगा पानी नू जिदो तुसी बॉयल पाउंगे ओदे विच पाऊंगे ओदे विच पाऊंगे सॉरी ओदे तुसी यह नों मिक्स करना स्टाट कर देना अदरवाइस यह विच गंडा बढ़ जान दिगा ते फिर अच्छी नी बढ़ दीगी हाँ जी होन अपना पानीयों और रेडी बबल इस बान लागे मतला ब बॉड़ दे विच यह जलो पाई हुई है पाऊडर जेडा एदा इनू अपा मिक्स करना स्टाट करांगे ठीक्या एनू फटा फट्ट तुसी नाल्दी नाली मिक्स करना स्टाट कर देना पहला थोड़े जे विच कार लो तांके उचंगी तरह मिक्स हो जावे ताननों मिक अब दाने हुँगे यह उद्ना ही रहा जान दे विच ठीक है फिर वो सही नहीं बन देगी तो देखो दूसी हुँँ मैंनों जिद्दा फास्ट फास्ट मिक्स कर रहे हैं जड़े निकी निकी दाने हुँँदे यह उख और जानगे चलगे तरह अच्छे टागिना यह मिक इन्हों इद्दा ही तुसी पहला पूरे फास्ट टांग नाल इन्हों करी जानी है मिक्स कर लेना ताकि बिल्कुल ज्यादा अच्छे टांग नाय मिक्स होएगी उन्हीं ही वदिया बनेंगी बिल्कुल उस टाइप बन जान दी है जिद्दा तुसी स्टोर दे विचो बाए कर दियों अच्छे नों चैंगी तेरा मिक्स हो गया होने है पर आपां हुनी नी रखनी क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्म है जिदो रोम तंप्रेचर हो जाए गाराई तेदा पानी याने व जिद्दा पत ह्यां। 1-2 चैंग रेप कार एफर दम फ्रीजर दे विचह रखना प lets say squak 10अ प्रें फ्रीजर दे विचे रखना आफ्टर 4 dernière यह पर्फेक्ट बन जेगी जो बन आफ्टर 20 मिन्ट बाद बाउल देविच इन्हों मिक्स करोंगे आफ्टर 20 मिन्ट बाद रूम टंप्रेचर हो जाएगा राइट उस तो बाद तुसी की करना यह अरेडी हो चुकिया सड़ा ते एन्हों तुसी अच्छे टंग नाल एदा रैप कर देना मां हाँ जी इन्हों तुसी इद्धा रैप कर दू चंगे टंग नाल तांके बिल्कुल भी हवा नाय दे विच पभी आप आएदे विच किसी भी तरह अधी हवा नी प्यांड लेनी फिरे उन्हाई अच्छा होएगा तुसी दीख रहे हो नहीं किन्ना टाइट ली कर तो पूरा ठीक है जिन्हाई टाइट होएगा उन्हाई देविच एरचेडियों अंदर नी जाएगी ते उन्हाई सई बनेगा है हांची होने नू मैं फ्रीजर ते विच रखांगी आप 3-4 आवर्स फोर आवर्स तक तुसी नू रख लो 3 आवर्स नू कई वर थोड़ी नहीं ठीक ब मनेगी ते आफ्र फोर आवर्स बात मैं थान्नों देखांगी कि किस टाइप दी बनी है ठीकी जी होन से रों फ्रीजर रखांगे है इन्हों मैं फ्रीजर विच और्री रख देता है ते अप म र क्रूंग आन्न आ आक आफ्टर 4-hrs बादर करें और आफ देख दीना अफ्र फॉर आवर्स बाद आसी देख दीना फ्रीजर दे वेसर जलो जड़ी रखी से की ओ कितना दी मपन गी है आजी हूं तुसी देख सकते हों कि जड़ी सड़ी जलो वह बिल्कुल परफेक्टली बन गी है यह देखो बिल्कुल सी बिल्कुल जली जड़ी एदी बिल्कुल प्रपरली रैडी हो गी है और बहुत ही नाइस बनी है बिल्कुल लाइक जड़ा तुसी स्टोर देख सेम उद्धा ही बनी है बहुत अच्छे टांग नाल ते तुसी सेम जड़ा तन्वासी दस्या उस टांग ना बनाके देखो परफेक्ट बहुत अच्छी बनेंगी ते चलो जी बनावो ते सर्फ करो बच्चे नो ते तुसी यू सो मुच बबाइ